पिर्देश बार में हो रही तेज बारिस के चलते जहां कई मकान धरासा ही हो गए तो भही धर्मिक नगरी ओर्चा में भी इसका असर देखने को मिला आपको बता दें कि पिछले 15 दनों में ओर्चा के कई मकानों में पानी भर जाने से लाखों का नुकसान हुगा है तो भही हरदौल समाधी रोड के बाड़ साथ में रहने वाले मुकेश सेन का कच्चा मकान भी गिर गया मुकेश की पतनी सुमन ने बताया कि मंगलवार को हुई तेज बारिस के दोरान उनके मकान की दीवार गिर गई जिससे सुमन का हाथ फैक्चर हो गया और चोटी बच्ची को भी चोटे आई हैं उन्होंने बताया कि कई बार आवास के लिए आविदन दिया लेकिन परसासन दोरा आज तक आवास नहीं आया बहीं आवास आने के इंतजार में हमारा कच्चा मकान भी गिर गया मुकेश ने बताया कि अभी तक कोई भी जन परतिनिदी हमारे हाल पूँचने नहीं आये एवं अधकारी भी निरिख्चा करने नहीं आये एसार इवी पर औरचा से हरीश महराज की रिपोर्ट लोग आ जाने जैसे हमारे है लग गई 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 चोटे आई का बच्चे लोग चार उपांच उजनन नहीं हम ज़दा भी एक आते पूरी तुम्हें भी चोट आई का दिखा गई दू यह नहीं लगी थी यह त्टे गई गई अचा आती अच्च आच्छ वआ जाने आवास कि लाने सोनाज जहीं हो फारं डालो उट होगे पांच ए वाली ज़ी जहे हैं प्र लेगा आवास आओ के दिंग आओ, अगर नहीं हों, समाजेंगी कर रही तब जंगा फ्यरयाद, अद्कारी आए में निरिक शड़ कर भी किला ने कौ्त सुख्य में मभश्य जय गया तक को जिखने नहीं आए अभी तक कोई दिखने नहीं अभी तक ठो हम लगा चुके- आविकल भाहएं- नगरपंचात नेल गएती नेगर पंचात obsष कहे ढिया था उनके पास जाओ उनके-पास-उनंके पास जाओ- इसाई में सिदह के दिया कि भाई देखो हुआ या। हमारे खाम नहीं तब कि मैं छह बार भारम डाल चुका आवास का। लेकन आप तक हमको आवास प्राफतने। क्या ख़ेते नगर पंचयत अदिखारी आपसे। अगर पंचे अत्यातकारी क्या है एक बार फारम लेकर बनी तमारा आवास आ रहा है वो लिट हो गया है दूसरा तो दूसरा दिया